इस वीडियो में आप लोगों को HTML, CSS, or JavaScript की मदद से Snake Game को Starting से लेके End तक बनाना सिखाऊंगा हम लोग एक बहुती Amazing Snake Game बनाएंगे अपनी Web Development Skills को Improve और Enhance करने के लिए Projects का मेरी Life में बहुत बड़ा रोल रहा है और मेरे एसाब से अगर आप लोग Snakes जैसे अच्छ अच्छ प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तो आप लोगों की Web Development Skills से एक दूसरे लेवल पर चली जाती है इस प्रोजेक्ट की साहिता से इसी तरह का बदलाव आप लोगों के अंदर लाने की कोशिश करूँगा याद रखिए कि एक Profitable Web Developer एक वो इनसान होता है जो की Ideas को Project में बहुत ही Ease के साथ Convert करना जानता है इस नेक गेम को बनाने के Idea को आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से Convert करना एक Project में और इसको बनाना Believe Me बहुत ज्यादा आसान है पस राइट टाइम पर राइट सोच आप लोगों को चाहिए और राइट टूल्स कर इस्तेमाल आप लोगों को करना है जो कि इस वीडियो के तुरूआउट पर देमोंस्ट्रेट करके दिखाऊंगा इस वीडियो में हम लोग JavaScript की साहित से Sounds, Animations और User Input का परियोग करेंगे कि किस तरह से JavaScript के अलग-अलग features को यूज करके एक बहुती stable और एक बहुती enjoying game बनाया जा सकता है आगे Monday से पहले आप लोगोंसे request कहनुगा इस वीडियो को like कर दê और नीचे comment कर दे इस वीडियो इस helpful अगर आप लोगों को लगता है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए एक helpful वीडियो है अगर आप लोग ऐसा करेंगे और आप लोग इस वीडियो को प्यार देंगे तो मैं अपने HTML, CSS और JavaScript के project वाली playlist में और भी projects add करूँगा और इस तरह के बहुत मज़ेदार projects हम लोग और भी बनाएंगे तो time को बिना waste करते हुए मैं इस video को start करूँगा और लेकर चलूँगा आप लोगों को computer screen के अंदर Let's get started So guys, यहाँ पर आचुक हूँ मैं अपने vanilla.js projects वाले folder के अंदर जिसमें मैंने आप लोगों को बहुत सारे projects बना कर भी दिखाया है मेरे पास एक playlist है उसमें मैं इस video को add करूँगा यहाँ पर मैरे पास कुछ starter files भी है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक तो मैंने background के लिए bg.jpg उसकिया हुआ है और यह जो particular हमारी file है यह हमारी background होने वाली है आप अपने हिसाब से customize जरूर कर सकते हैं चीजों को लेकिन बस मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूँ अभी के लिए इस तरह की आवाज आईगी ठीक है और उसी के साथ-साथ एक background में music बचता रहेगा कुछ इस तरह का 8-bit music है यह मैंने इसको निकाला internet से free music है आप लोग निकाल सकते हो internet से free music इस तरह के और अपने games में लगा सकते हो एक दम बंदा इस्तमाल करो right click करूँगा vs code में इस folder को खोल लूँगा अगर आप लोग vs code यूज नहीं करते हैं या फिर अगर आप लोग नए है इस channel में vs code के बारे में नहीं को बाहर ही बनाओ मैं css के अंदर js folder नहीं बनाना चाहता एक मैं js folder बनाओंगा इससे बास होता यह है कि हमारी files organized रहती है और मैं यहां पर एक static या assets करके भी folder बना सकता हूं जिसके अंदर में सारी files को कर दूँ तो वह चीज भी मैं कर सकता हूं अभी के लिए रहने देता हूं ठीक है बट यहां पर आप लोग जितना organized रखेंगे चीजों को इतना अच्छा है ठीक है इसके बाद बाहर क्लिक करूंगा और index.html नाम से मैं एक फाइल बनाऊंगा और इसमें मैं boilerplate template डाल दूँगा और यहां पर आप लोग देखो मैं इस particular page का जो है एक title रखूंगा मैं अपने game का नाम रख रहा हूं snake mania ठीक है snake mania और कुछ भी मेरे style.css यानि कि यह वाली file जो कि मैं यहां पर बनाई लेता हूँ ठीक है style.css नाम की file मैं ने बना ली एक javascript file बनाऊंगा वो मैं body के बाद यहां पर include करूंगा तो मैं यहां पर style नहीं script src और js slash index.js के नाम से एक file बना दूँगा यह मेरी javascript है game की यह वो file है जो कि मैं logic के लिए इस्तमाल करूंगा इस particular project में यानि कि मैं सारी की सारी javascript इस project की index.js file में डाल दूँगा ठीक है अब मैं क्या करूंगा body के अंदर आकर मैं एक div.body नाम से या फिर div.container नाम से आप यहां पर div बना सकते हैं यहां पर मैंने सिर्फ class दिया है body नाम का इस particular div को और इसके बाद मैं आपर क्या करूंगा कि div.board के नाम से कुछ ऐसे बना लूँगा ठीक है एक मैंने आपर empty board बना लिया है और यह मेरा board है कौन सा board है जिसमें मेरा snake move करेगा ठीक है तो यह मैंने board बना लिया आप इसको background वगरा भी लिख सकते हो मैंने इसको एक class दे दी simple सी board नामक अब मैं क्या करूंगा कि जो मेरे style.css है उसके अंदर मैं कुछ styles तो universal डालूँगा मैं css को reset करूँगा मैं padding को zero करूँगा और margin को भी zero करूँगा और उसी के साथ साथ मैं body के अंदर कुछ css डालूँगा क्या होगी वो css मैं सबसे पहले तो यहाँ पर करूँगा क्या है इसमें background लगा दूँगा तो जो मेरा background होगा वो एक file है और उस file का नाम क्या है उस file का नाम है मेरा ./.bg.jpg तो मैं basically css folder के अंदर हूँ तो एक folder बाहर आऊंगा मैं install कर लो कोई बड़ी चीज नहीं है यह कोई इतना बड़ा concept नहीं है आप live server को install करोगे जैसे ही तो बस आपको यह है कि आप अपनी .html file के अंदर जैसे ही आओगे css के अंदर से मत करना .html file के अंदर आप जैसे ही आओगे right click करके आपको एक option मिलेगा open with live server जैसे कि आप द दिखाने के लिए तो मैं background color को यहाँ पर red कर देता हूं ठीक है क्योंकि यहाँ पर क्या हुआ कि यह पर particular URL था मेरा यह तो मुझे background पर देखने को मिला नहीं उसका reason नहीं था body में width और height नहीं है तो इक आप बता हो background color red डालने की ज़रूरत भी नहीं है मैं इसकी minimum height देता देखता हूं कैसा दिख रही है अभी ठीक ठागी दिख रहा है पर चाहूंगा कि यह snake थोड़ा सा इदर को खिसके एक दम कोने में आ जाए उसका reason क्या है उसका reason यह कि बीच मेरा board रहेगा मैं नहीं चाहता हूं कि यह snake cutting मचा तो यह snake दिखे ठीक है यह आप अपने board को towards the left shift कर सकते हैं आपकी मर्जी है बड़ मैं अपने board को center पर रखूँगा इस snake को खिसकाता हूं भी इदर को तो background size को मैं यह जैसे ही करूँगा यहाँ पर देखो यह change हो गया जो width इसकी 100 VW हो गई height 100 VH हो गई तो मैंने इसको एक तम fit कर दिया अपने background में ठीक है यह करने के बाद मैं क्या करूँगा background repeat को no repeat करूँगा ऐसे जरूरत नहीं है क्योंकि मैंने 100 VH 100 VW कर दिया बट उसके बाद भी अगर आपके पास short time में जो repeat हो रहा है xy में तो आप background repeat को no repeat set कर सकते है ठीक है यह मैंने कर दिया अभी अब मैं क्या करूँगा इसको बना दूँगा इसका रीजन में आप लुक को भी बताता हूँ justify content center align item center align item center तो मैं center center पर रख लगव vertically center horizontally center सारे items आएंगे मेरे इस particular body के अंदर ठीक है इस body के अंदर क्या है इस body के अंदर है मेरा board ठीक है तो मैंने physically क्या किया जो मेरी body है इसको एक flexbox बना दिया यानि कि अब इसके अंदर जो भी items आएंगे उनको मैं center कर सकता हूँ बड़े आराम से अब मैं आपर board को यहां पर कुछ CSS दूँगा सबसे पहले तो इसका जो background होगा background मैं दूँगा linear gradient linear gradient से क्या होता है light green रगता हूँ linear gradient से होता है basically आपके दो colors आप लोग use कर सकते हैं इसे मालनो मैं green और yellow use करना चाहता हूँ तो कुछ इस तरह से बन जाएगा मेरा मैंने भी height नहीं दिया इसको तो मुझे board को तरह height देने दो तो मैं width दे दूँगा इसको 90Vmin दे देता हूँ ठीक है वी min क्या होता है भी बतातो हम लोगों को height देता हूँ 92Vmin तो VH और VW में से जो भी छोटा होगा वो Vmin होगा और VH और VW में से जो भी बढ़ा होगा वो Vmax होगा ठीक है तो इसी के सा color मैंने same दे दिया है बाहर वाला मैं यह नहीं चाहता कि मैं बाहर वाला यहां पर color दूँ तो मैं थोड़ा सा light करूँगा इन दोनों color को मैं थोड़ा white की तरफ जाऊँगा white की तरफ मैं क्यों जा रहा हूँ white की तरफ इसलिए जा रहा हूँ क्यों कि मैं चाहता हूँ कि मे पर आप देख सकते हो कि मैंने एक बहुत अच्छा बोर्ड बना दिया, एक स्नेक साइड में खड़ा कर दिया और इतना बिंदाज बोर्ड बड़े अराम से बना दिया, कोई टेंशन ही नहीं होई, ठीक है, और अगर आपकी जो इमेज है, बैक्राउंड इमेज है, अगर वो इस particular box को, और ऐसा करने के लिए मैं क्या करूंगा, डिस्प्ले को grid कर दूंगा, तो मेरी यह जो board है, मैं कहूंगा, डिस्प्ले इसकी कर दो grid, और मैं यहाँ पर grid template rows, और grid template columns, यह दोनों चीज़े specify करूंगा, तो हम लोग grid template rows को grid के अंदर rows add करने के लिए use कर सकते है, मैं यहाँ पर करूँगा क्या repeat function का इस्तेमाल करूँगा और मैं कहूँगा 18 को repeat कर दो 1fr ठीक है तो 1fr मेरा जो है per unit जो मेरी grid है उसकी width रहेगी और मैं 18 times repeat करूँगा यानि कि मेरे पास 18 rows होंगी मेरी grid में ठीक है उसी के साथ साथ same चीज इस column के साथ की जाएगी तो यहाँ पर मैं columns करूँगा और मैं basically यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं repeat कर रहा हूँ 1fr को 18 times ठीक है तो मैं क्या कर रहा हूँ इसको बराबर 18 columns की और 18 rows की grid बना रहा हूँ basically यह syntax मैं यह करने के लिए इस्तिमाल कर रहा हूँ बिल्कल भी confused मत होना 18 rows 18 column की simple सी grid तो मैं आपर right click करके inspect करूँ अगर अभी यहाँ पर तो आप लोग देखो कि right click करके inspect करते ही आपर board जो है वो एक CSS grid है मैंने hover किया हुआ है यहाँ पर grid भी लिखकर आगए अगर आप लोग को दिखर आए तो CSS grid बन चुकी है यह और अगर आप लोग उपर से गिनती करो एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदारा सोला सत्रा अठारा अठारा रोस अठारा columns एकदम गिन सकते हो आप लोग यहाँ पर ठीक है अच्छा अगर मैं इसको 18 ना करके 3-3 कर दो एक बार के लिए मैं आप लोग को इस बताना चाहता हूँ और मैं 3-3 कर दो इसको तब क्या होगा अब हम इसके अंदर कविंगे अपने की सिनेख के गेम को चलाएंग ब्लाम के लिए क्लास दो मैं लिखने उसी के साथ साथ और भी simple सी चीज मैं करूंगा food दा मैं क्या करूंगा background color जो है कर दो आप इसका pink ठीक है बहुत ही simple सी चीज ठीक है in fact मैं कुछ और करता हूँ purple कर देता हूँ background color purple कोई जादा मैंने यहाँ पर rocket science का इस्तेमाल नहीं किया है अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर यह करने के बाद हम लोग आएंगे अपनी javascript फाइल में अब हमें यहाँ पर जो styling करनी थी वो हम यहाँ पर करेंगे हम इस फाइल में वापस आते रहेंगे अगर हमें लगेगा कि our styling हमें थोड़ी और इंप्रूव करनी है अब यह के लिए मैं क्या करूँगा यार जावा स्क्रिप्ट लिखूँगा लॉजिक पर दियान देता हूँ अभी लॉजिक पर फोकस करूँगा और इस गेम का लॉजिक लिखना स्टार्ट करूँगा तो यहाँ पर index.js file मैंने आपर बना दिये ठीक है तो यहाँ पर index.js file बनाने के बाद मैं सबसे पहला काम क्या करूँगा यहाँ पर कुछ constants को define करूँगा जो कि मेरे इस particular snake game को run करने में मेरी मदद करेंगे ठीक है तो वो क्या constants है सबसे पहला constant है वो है मेरा direction तो मेरी direction क्या है ठीक है यादि कि मेरा जो snake है वो किस direction में move कर रहा है उसको मैं एक javascript object के दौर पर लूँगा मैं का हूँगा x 0 और y b 0 यादि कि मेरा snake move ही नहीं कर रहा है ठीक है अब यह करेगा move definitely अभी के लिए मैं initial direction 00 कर रहा हूँ ऐसा क्यूंकि याद जब game start हो रहा है तो मैं snake को चलता हुआ नहीं देखना चाहता मैं जाता हूँ कि जब snake चल रहा है sorry game start हुआ है तब snake चले ना snake एकदम start कर रहा है उसके बाद मैं जब कुछ keyboard button दबाऊं उसके बाद चले ठीक है समझ दो आप लोग ठीक है एक तो यह variable होगी हमारा इसके बाद यहाँ पर मैं अपनी audio को initialize करूँगा यानि कि मेरे पास जितनी भी यहाँ पर audios है मैं उनको कहूँगा let food sound is equal to यानि कि अगर मेरा जो snake है वो खाना काएगा तब जो sound आने वाली है तब मैं आपर क्या करूँगा food sound is equal to food.mp3 और definitely हमारा जो game है वो बिना sound गे भी चलेगा कोई ऐसी बात नहीं कि हमारा जो game है वो इस पर depend करने वाला है पट यार मज़ा आता है यार गेम खेलने में अवाज से बहुत फ़र पड़ जाता है गेम में तो मैं game over.mp3 करूँगा और यार अपना एक चीज़ रसाइट करी है कि कभी भी बिया अपने किसी भी वीडियो में कि मैं कोई भी एगर project हो करा बना रहा हूँ तो मैं उसको beautify बात में किया करूँगा पहले जो logic है उसको समझा दिया करूँगा ताकि यार जिसको सिर्फ logic logic समझ कर गेम बनाना है वो गेम बना ले उसके बाद उसमें जितने भी enhancements है वो करा करूँगा sound भी kind of enhancement में आता है बड़ यहां पर मैं sound को necessity मानता हूँ क्योंकि यार मज़ा नहीं आएगा अगर मैं sound starting में नहीं डाली तो यहां पर मैं move sound is equal to new audio फिर से डालूँगा और इसके अंदर क्या दित दे दूँगा audio के अंदर move.mp3 दे दूँगा तो इसलिए हम लोगो constant use करने चाहिए इन सब चीज़ों के लिए तो मैं आपर करूँगा क्या कि new audio लिखूंगा और इसके बाद मैं लिखूंगा music.mp3 और मैं इन सब को constant मना दूँगा यहां से लिके पूरा यहां तक ठीक है alt shift दबाऊंगा और मैं आपर multi cursor functionality का इस्तेमाल करने वाला हूं vs code की और यहां पर आप लोग देख सकते हैं मैं लिखूंगा let और मैंने लिखा food sound is equal to new audio food.mp3 game over sound is equal to new audio game over.mp3 move sound is equal to यह और इसी के sensor music sound is equal to यह ठीक है प्रहें के अंदर सारा का सारा मैं logically कूँगा but हमारे पास कोई भी game होता है तो एक game की एक बहुती प्रमुख चीज होती है game loop ठीक है एक बहुती प्रमुख component किसी भी game में game loop होता है जब भी आप game खेल रहे होते हैं तो बार बार आपकी screen को paint किया जाता है paint किया जाता है paint किया जाता है और यह काम किया जाता है game loop द्वारा ठीक है तो game loop यह काम करता है बार बार paint करने का बार बार paint करने का तो हम करेंगे क्या game loop यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे कैसे करेंगे मैं आप आप लोगों को दिखाता हूँ तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में set in double आएगा कि या set in double एक जावास्रिप्ट का method है उसको use कर लेंगे और उसके अंदर जो भी चीज करेंगे वो repeatedly होती रहेगी लेकिन जब भी आप animation को render कर रहे है तो इस हाइली रेकोमेंडेड की आप requestAnimationFrame का इस्तिमाल करें यह वाले method का इस्तिमाल करें और यह अपने अंदर लेता एक method तो इसका जो पहला argument होता है वो होता है function का नाम और वो function जो है उसको pass किया जाता है एक time stamp ठीक है तो यहाँ पर मैं करूंगा क्या जल्दी से आप लोगों दिखाऊंगा यह चीज कैसे काम करती है तो मैं एक काम करता हूँ यहाँ पर मैं लिखता हूँ main logic starts here तो यहाँ पर हमारे सारे के सारे constants हैं यहाँ पर हमारे game functions होने वाले हैं तो मेरी javascript के अंदर जो भी logic start होगा वो यहाँ से start होगा और उसके बाद जो भी game functions है वो मेरी यहाँ पर आने वाले हैं और उसी के साथ साथ यहाँ पर मेरे game की constants है तो मैं यहाँ पर लिख दूँगा game constants ठीक है constants ओके तो यहाँ पर सारे constants पगेरा बनाओंगा constants and variables ठीक है और यहाँ पर मैंने वापस select लिख दिया और मुझे यहाँ पर const लिखना चाहिए था sounds को const बनाना चाहता था मैंने मिटा के वापस select लिख दिया कोई बात नहीं const हम कर देते हैं इसको अब मैं आवर करूंगा कि अपने game के सारे functions लिखूंगा तो पहला function जो मैं लिखने वाला हूँ वह है function main ठीक है आप arrow function भी यूज कर सकते हो मैं आपर करने वाला हूँ यहाँ पर function main लिखने वाला हूँ इसका जो पहला parameter वो क्या होता है हमारे function main का पहला parameter होगा current time ठीक है तो जो c time है वो हमारा current time है तो जिस time पर run हो रहा है वो मुझे यहाँ पर देगा और जब मैं कहता हूँ request animation frame main तब क्या होगा कि यह main को fire करेगा लेकिन उसके बाद यह main को बारबर fire नहीं करेगा हम में के अंदर क्या कहेंगे में के अंदर वापससे इस function को call करेंगे तो उससे क्या होगा जब हम इसको वापससे call करेंगे तो main फिर से call होगा फिर से main call होगा फिर से main call होगा में हमारा game loop बन चुका है और मैंने setindouble को इस्तिमाल लीकित कि पताए setindouble method Google की suggestions आचले बड़ी अजीब सी आने लग गई है तो उसको ignore करें और यहां पर अपनी query को डाले Why use request animation frame efficient animations with यह वाला नहीं मैं actually बात कर रहा हूँ एक stack overflow के answer की और यह वाले answer की बात कर रहा हूँ Why is request animation frame better than set interval or set timeout तो यहां पर आप इस answer को पढ़ सकते हैं और मैं इस particular question का link जो है वो डाल देता हूँ गई पर और मैं यहां पर resources.txt बना देता हूँ और इसके अंदर में links पगर डालता रहोंगा आप लोगी सुवीदा के ले ठीक है अगर short में मैं बात करूँ क्यों use करना चाहिए तो होता क्या है कि यहां पर आप लोग को बिलकुल भी flickr देखने को नहीं मिलता है और जो request animation frame है वो जावा script engine को बहुत अच्छी तरह से बताता है कि आप क्या चीज़ अचीज़ अचीव करना चाहते है सेट इंटवल क्या करता है एक इंटवल पर बार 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 रिपीट करेगा किसी एक चीज़ को लेकिन request animation frame क्या करेगा कि आप लोग को highest fps देगा बार बार रेंडर कर सकता ही है आपके hardware के हिसाप से तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे वापस आएंगे window.request animation frame main हमने यह यहां पर लिख दिया है और अब मैं यहां पर करूंगा क्या मैं लिखांगा console.log और मैं इसको print करूंगा ठीक है तो यहां पर मैं इसको open with live server index.html मैंने अल्यदी अटाच कर रहा है इसमें तो snake mania game कता तो लिखा हुआ है लेकिन यह देखते है console पर क्या-क्या print हो रहा है त और यहां पर देखो यह बहुत तेज़ चल रहा है अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं तो तो यह देखो कितनी तेज़ी से messages आ रहे हैं कितनी बार यह print कर रहा है इन सब चीजों को और अभी मैं इसको यहां पर बंद करता हूँ और अब मैं आप लोगों यहां पर यह दि खेल पाएंगे आप तो गेम खेलना मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है आप लोग यहां पर fps को control कर सकते हो और आप लोग यहां पर कर क्या सकते हो आप यहां पर चेक कर सकते हो कि कितने fps आप लोगों को चाहिए और कितने आप आप लोग जो है रखना चाहते हो तो आप लोग क्या कर सकते हो एक condition डाल सकते हो आप यहाँ पर c time को minus कर सकते हो last paint time से और last paint time क्या है कि last time कब आपका जो पूरी screen है वो paint हुई थी अगर आप इसको यहाँ पर definitely milliseconds में तो आपको divide करना पड़ेगा इस चीज को thousand से और अब आप यहां पर क्या डाल सकते हो आप यहां पर आपने यहां पर लिखा कि यह जो है अगर यह छोटा है अगर यह छोटा है एक given number से वो given number क्या होगा वो given number कोई भी एक number हो सकता है basically वो number क्या होगा कि आप लोग कितने-कतने second के बाद render करना चाहते हैं अपनी screen को ठीक है तो मैं आ तो हर 0.5 सेकंड जब तक नहीं हो जाते तब तक ये मेरी स्क्रीन को पेंट नहीं करेगा जरह यहाँ पर लास्ट पेंट टाइम को भी जीरो कर दें तो वेसी कलिए यहाँ पर मैं कर रहा कि जाना हूं यह बता दूं आप लोगों को मैं अबर कर गया रहा हूं कि जो मेरा लास्ट पेंट टाइम है उसको मैंने एक टाइम मान लिया है और सी टाइम मेरा करण टाइम है तो लास्ट पेंट टाइम हमारा भी जीरो है ठीक है अब मैं जब इसको घटाओंगा अगर यह छोटा निकला किस से 0.5 से जोगी 1 बाइट अगर ऐसा हुआ अगर यह कंडिशन ट्रू हुई मैंने ब्राकेट साही होप सही लगाया था मैं क्या कोँगा नहीं चाहिए मुझे यह रेंडर यानि कि मुझे अभी रेंडर नीची अभी वेट करो तब तक वेट करो जब तक कि यह कंडिशन जो है पॉल्स ना हो जाती ज है पर यहां पर अपना काम कर सकता हूँ अब इसके बाद मैं क्या करओंगा यहा पर अपना game engine नाम से method बनाओंगा chainiren us-王 Ned – Snack कि ar підका-yy बदेट करेगा मिरस ने क्या है मिरस ने कि एक variable है उस variable को update करने में ये मेरी मदद करेगा उस variable को update करूँगा मैं सबसे पहले और उसके बाद मैं क्या करूँगा उसको display करूँगा तो पहला part इसका होने वाला है part 1 इस function का और वो होगा updating the snake variable rather वो एक array होने वाला है तो मैं array लिखूँगा जिसके अंदर locations होंगी snake के अलग अलग body parts की ठीक है और इसके बाद मैं part 2 लिखूँगा और part 2 लिखने के बाद मैं क्या करूँगा उसमें मैं लिखूँगा कि मैं अब render करना चाहता हूँ render the snake and food ठीक है तो यह दो अलग अलग चीज़ है और आतर मैं क्योंगा display करेंगे हम लोग यहाँ पर उसको एक html element बनागर display करेंगे तो part 1 में update करेंगे part 2 में display करेंगे part 1 के साथ start करते है नहीं कि हम अपने snake array को update करते है बट हमारा snake array है क्या यह snake array है क्या चीज़ हमारी तो उसके बारे मैं आप लोगों से बात करता हूँ snake array हमारा जो snake है वो है ठीक है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा let snake arr is equal to यह हमारा snake array है यह एक array ही है और इसके अंदर क्या आने वाला है इसके अंदर snake का head आने वाला है और वो x और y location होने वाली है snake के head गी तो मैं लिखूंगा 13 x जो है वो 13 पर हो और y जो है वो कहां पर हो वो let us say 15 पर हो तो x is equal to 13 y is equal to 15 पर मेरा snake जो है यानि कि एक head जो है वो मुझे देखने को मिल जाएगा जब मैं render करूँगा अभी मैंने बिल्कुल भी display करा नहीं है तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर यहाँ से यह जो distance है यह जो distance है यहाँ से नीचे की तरफ जो distance है वो y है अगर आप लोग class 10 12 की maths पढ़के आयो तो आप लोग को पढ़ाया जाता है यह origin यहाँ पर होता है लेकिन जब आप javascript में यह चीज बनाते हो तो यहाँ से आप लोग को देखना है x-axis इदर की तरफ y-axis नीचे की तरफ तो आपने जो x-positive दिया है वो इदर है और y-positive जो आप दोगे एक जगा पर ऐसा तो होने वाला है हमें snake को चलाना है snake हमारा इदर से उदर उदर से इदर पढ़ता रहेगा चलता रहेगा ठीक है तो क्योंकि हमें snake को यहाँ पर चलाना है इसलिए हमें क्या करना होगा कि अपने इस game loop के अंदर जो मेरा game loop है ठीक है इसके अंदर updates perform करते रहने होगे यानि कि जैसे इस render होता जा रहा है वैसे वैसे मेरा जो snake है वो change करता जाएगा अपनी position ठीक है अब कैसे change करेगा अपनी position इसके बारे हम बात करेंगे बढ़ उससे भी पहले हम display कैसे कराएंगे snake को यह एक important challenge है तो display कैसे कराएंगे हम snake को हम display कराएंगे सबसे पहले तो हम क्या करेंगे कि यह जो हमारा board है इसको grab करेंगे ठीक है तो जब भी हम snake को display करा रहे है तो हम यह ensure करेंगे सबसे पहले कि जो board है उसके अंदर की HTML है उसको हम खाली कर दे क्योंकि अगर board के अंदर कुछ और है तो हम नहीं चाहते कि हम लोग यहां पर board के अंदर कुछ और है और उसके अंदर एक और snake बना दे फिर एक और snake बना दे वो यार गड़बड हो जाए ऐसा हम नहीं चाहते ठीक है हम चाहते है कि सबसे पहले board को हम लोग खाली कर लें clean slate कर लें अपनी और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे snake array में एक for each loop लगाएंगे और for each loop क्या करता है for each loop एक arrow function लेगा कुछ इस तरह से आप call करेंगे और एक तो हमारा element है और हमारी index से इस दोनों चीज़े हमें मिल जाएंगे इसके अंदर अब हम क्या करेंगे अपने snake array के अंदर जितने भी हमारे पास objects है यहाँ पर देखो एक object तो हमारे पास यह है जब snake start हो रहा है तो सिर्फ उसका head है उसके बाद क्या होगा जैसे से वो खाना काता जाएगा वो पीछे उसकी tail में एक-एक बिंदू जुड़ता जाएगा एक-एक बिंदू जुड़ता जाएगा तो वो जितने बिंदू होंगे उनकी location यहाँ पर हम लोग snake array में add करते जाएगे I hope समझ में आ रहा है सब को ठीक है तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि क्योंकि हम लोग add करते जा रहे है इसलिए हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि snake array.forinch यानि कि सारे के सारे objects जो कि हमारे snake array के अंदर है उनके लिए हम क्या करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे element बनाएंगे हम लोग यहाँ पर कहेंगे snake element is equal to एक नए element बनाएंगे और नए element कैसे बनाए document.create element से create element और आप लोग बता दें कौन सा element आप लोग बनाना चाते हैं आप लोग div बनाना चाते हैं उसलिए मैं आप लिख दूगा ठीक है उस particular row in the grid में यानि कि अगर मैंने यहाँ पर लिख दिया 15 तो यह पंदरवे रो में आ जाएगा और इसी दरह मैंने कर column grid column start पे लिख दिया 15 तो यह column number 15 पे आ जाएगा तो मैं यहाँ पर इसकी location को एसे set कर सकता हूँ तो मैं अभी यह करूँगा e.y कर दूँगा row ठीक है तो मैं इसको जिस भी row में डालना चाता हूँ यानि कि मिरी जो row है अब देखो row x नहीं होगा यह बात ध्यान रखो क्यों नहीं होगा x क्योंकि row इस तरह से है एक दो तीन चार पांच छे तो उपर से कितिनी दूरी है वो y है तो कौन सी row में रखना है कौन से row number में रखना है मैं यहाँ से नमबर डालूगा 1,2,3,4,5, यह गल्दी करते हैं मुझ सारे लोग समझने में कि जो वर्डिकल है हमारा y है वो हमारी row है तो y जो है वो row है x जो है वो column है तो यहाँ पर मैं e.x लिखूंगा और सामे column लगा लेना यहाँ पर ठीक है कर दूँगा इसको as a child मैं काओंगा board.appenchild snake element ठीक है तो snake element को हमने डाल दिया board के अंदर जरा देखें जरा देखें क्या हुआ कुछ हुआ तो नहीं यह क्या हुआ तो अभी कुछ हुआ इसलिए नहीं क्योंकि जो हमने यह element बनाया है ठीक है सबसे पहले तो हमें क्या करना ह कि जो हमने element बनाया है इसमें class add कर ले है क्यों class add कर रहे हैं हम लोग class इसलिए add कर रहे है क्योंकि हमें कुछ CSS डालनी है ठीक है और वो CSS हम लोग ए class के अंदर डाल देंगे यह करके CSS डालेंगे वो भी एक दिक्कत वाला काम है class list.add और मैं आपर food नाम की class यहाँ डाल मैं जरा कुछ height of width भी देने वाला हूँ food में और height of width देने के लिए मैं क्या करूँगा in fact मुझे height of width देने की जरूवत ने है क्योंकि मैंने यहाँ पर दे दिया है इसको grid कहां गया मेरा grid row start इसका e.y कर दिया हो यह e.x कर दिया है this should do this is doing the trick indeed और यहाँ पर तेखो मेरे पास एक यहाँ पर जो square था वो आ गया है तो मेरा जो snake है वो यहाँ पर आ गया है मेरा food यहाँ पर अभी तक नहीं आया है तो मुझे अभी food बनाना है मुझे snake को move कराना है और snake को move कराने के साथ साथ अगर यह टकरा जाता है snake कहीं पर तो game over कराना है तो काम तो अभी अपने बा को लिखते हैं वह पॉर्टीकल जो कि स्नेक को खाना होता है उसको बनाऊंगा तो उसको बनाने के लिए मैं आपर करूंगा क्या कि मैं यहां पर एक और element add करूँगा अपनी इस grid के अंदर और यहाँ पर display the snake और display the food में तोड़ा अलग-अलग बना लेता हूँ ठीक है तो मैं यहाँ पर कुछ इस तरह से करूँगा comments जो है मेरे एसाब से यार बहुत जाद important रहते हैं जब भी आप कोई program बना ले हो क्योंकि आज आपको बता है आपने क्या गी है आज मुझे बता है मैंने क्या गी है शायद मैं 6 महीने बाद या 6 महीने बाद कोई दूसरा इंसान इस code को देगे शायद वो ना समझ पाए मैं क्या कर रहा हूँ समझ रहो आप बात को इसलिए मैं यहाँ पर displaying the food तो लिखूँगा लेकिन उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर comment भी एक लिख दूँगा और मैं बिल्कुल exactly यही काम करूँगा जो कि मैंने यहाँ पर किया हुआ है but मैं एक चीज करूँगा यहाँ पर कि जो sneak element है इसको मैं food element कर दूँगा अब बात हो रही है food element की तो मैं food element is equal to document.create element करूँगा और एक div बनाऊँगा और उसमें मैं क्या करूँगा कि उसको मैं equal करूँगा food.y और food.x के पहले मैं क्या कर रहा था जो snake body है उसकी position को यहाँ पर देख कर मैं अपने snake की body को grade में set कर रहा था यहाँ अपनी grid में display कर रहा था अब मैं क्या करूँगा एक उस food particle की जो x or y coordinate है उसको मैं display करूँगा लेकिन food है क्या क्या है food food यहाँ पर मुझे बनाना पड़ेगा ठीक है मैं कोई खाना वाना नहीं बनाता हूँ cooking नहीं करने वाला है अब हमें food बनाना पड़ेगा यहाँ एक object बनाना पड़ेगा अब देखो एक बात यहाँ पर बहुत साफ है कि food array नहीं है food क्या नहीं है array नहीं है उसका reason क्या है उसका reason simple सा यह है कि food सिर्फ एक particle है snake के बहुत सारे elements है क्योंकि वो खाना खा का कर बढ़ता रहेगा बढ़ता रहेगा तो यह चीज हमें ध्यान में रगनी है तो save करते हैं इसको index.js को और यहाँ पर मैं board में बेंड करूँगा अपने food element को snake element को नहीं food element को तो सब जगा food element होना चीजिए यह चीज आप लोगो दिहार रखना है और एक चीज और हमें यहाँ पर करनी है कि हम food नाम की class को add ना करें हम snake नाम की class को sorry food नाम की class को यहाँ पर add करें और head नाम की class को यहाँ पर add करें क्योंकि मैंने यहाँ पर food तो बनाया है in fact मैं body नाम से नहीं बनाऊंगा class क्योंकि body नाम से मैंने already class बना ली है तो मैं क्या करूँ मैं snake नाम से बना ले तो इन class ठीक है अब मैं सब क्यों कर रहा हूँ ज़र आपको explain करता हूँ मेरे दिमाग में चल गया रहा है जब मैं ये सब चीजे कर रहा हूँ राणम लोकेशन इन ग्रेट पर मैं लगाऊंगा वो यल्लो कलर का होगा तो यहां पर मैं class देने वाला हूँ food यानि कि जो मेरा food है उसमें food देने वाला हूँ यहां पर मैं snake देने वाला हूँ ठीक है और मैं यहां पर एक condition डालने वाला हूँ कि अगर index 0 है मैं आपर देखूंगा if index is equal to 0 तब आप क्या करें तब आप कुछ इस तरह का काम करें ठीक है यानि कि यह वाली class भी add कर दे तो आपने snake तो add किया ही आप head भी add कर रहे हैं अगर index 0 है तो ठीक है यानि कि अगर आपका जो snake की body का जो element है वो head है यानि कि वो पहला element है तब आप क्या करेंगे आप करेंगे कि head वाली class भी add कर दो ठीक है तो आते हैं जारा देखते हैं कि ऐसा चल रहा है सब कुछ तो यह चीज़ तो add होई लेकिन मुझे यापर food add होता हुआ नहीं दीका तो मुझे यापर करना क्या है food को यहाँ पर इसको कुछ coordinates देता हूँ मैं यापर इसको तो कर दूँगा let us say 6 और इसको मैं कर दूँगा 7 मैंने same किये हूँ है food और जो snake की मुंडी है वो इसलिए जो snake की मुंडी है उसके उपर food आ जा रहा है और एक के पीछे एक आ जा रहा है तो एक छुप जा रहा है अभी मैंने इन दोनों की location को अलग-अलग कर दिया है और आप लोग देखो कि जैसे ही मैं यह करूँगा यह यहाँ पर आ गया यह यहाँ पर आ गया ठीक है अब यहाँ पर yellow color का मेरा food है ठीक है और मेरी red color की मुन्डी है ठीक है और purple color मैंने डाला हुआ है snake पर तो मुझे काम करना चाहिए था कि मुझे यहाँ पर if else लगाना है ठीक है कि अगर index is equal to zero तब मुझे head add करनी है class वरना मुझे add करनी है snake ठीक है या फिर मैं काम करूँगा कि मैं कुछ ऐसे कर दूँगा ठीक है तो ऐसा मैं करूँगा तो क्या होगा कि purple color का जो यहाँ पर मैंने snake दिया हुआ class वो लागू हो जाएगी ठीक है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि लिखूँगा else और अगर यहाँ पर head मैं नहीं दे रहा हूँ अपने snake element को तब मैं snake element को head अगर नहीं दे रहा हूँ तो snake class दोँगा ठीक है तो मैंने यहाँ पर क्या किया अपने snake को display करा लिया अपने food को display करा लिया अब आगे के logic को मैं लिखूँगा ठीक है तो यहाँ पर मैं करूँगा क्या आउंगा आगे और अब इस logic को आगे बढ़ाऊंगा मैं basically मैंने board में अभी snake, food ये सब चीज़े डाल दी है लेकिन जब मैं keyboard के buttons को दबाऊंगा तब क्या होगा ये चीज मुझे यहाँ पर अभी देखनी है तो main logic मेरा यहाँ पर start हो रहा था ये तो सारे methods मैं लिख रहा हूँ ठीक है ये variables है मेरे और जो मेरा logic है वो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ पर ये snake game तो बड़ी मजे से बनेगा देखते जाओ तो मैं आपर कर क्या रहा हूँ मैं कहा रहा हूँ कि कभी भी किसी ने कोई भी button दबाय कीबूड पर उस event को मैं listen कर रहा हूँ कह रहा हूँ कि जैसे ही कोई key down करेगा ये event fire होगा तब क्या होगा ये function run होगा ये एक arrow function मैंने दिया है तो जो add event listener है उसका पहला argument होता है event और दूसरा होता है arrow function तो पहला argument मैंने दिया key down कोई भी key दबाय तो क्या हो ये वाला method है वो fire हो अब इस method के अंदर मैं क्या करूँगा सबसे बहले तो मैं क्या करूँगा कि input direction जो है input direction को मैं change करूँगा और कोई भी अगर button दबाता है तो मैं क्या करूँगा game को चालू कर दूँगा ठीक है और मैं आपर comment भी लिख देता हूँ start the game ठीक है कोई भी button अगर दबेगा keyboard पर तो game चालू हो जागा snake move करना start करतेगा नीचे की तरफ y is equal to one की तरफ ठीक है अब क्या होगा क्योंकि मैंने ऐसा किया अब मैं क्या करूँगा जो मेरी ये वाली sound है इसको play करूँगा इस sound को play करने का reason यह है कि मैं चाहता हूँ कि जो मेरा user उसको मालूम चल जाए कि चल किया रहा है अगर मैं आपर button दबाँगा keyboard पर और अवास भी आएगी तो experience कुछ और ही रहेगा ठीक है तो move sound को मैंने play कर दिया है आपर अब मैं आपर करूँगा क्या यह डिटेक करने की कोशिश करूँगा कि कौन सी की दबाई कई है तो मैं आपर switch के statement का इस्तेमाल करूँगा मैं आपर लिखूँगा e.key यानि की मेरा जो event है जो की fire हुआ है dot key जो की मुझे बताएगा कि कौन सी की है और उसकी जो value होती है वो constant के साब से होती है अगर arrow up है constant value तो इसका मतलब की up arrow की दबाई गई है down है तो down दबाई गई है left है to left दबाई गई है right है तो right दबाई गई है tap दबागर सेम काम किया जाएगा arrow down के लिए और सेम काम किया जाएगा arrow left के लिए और arrow right के लिए ठीक है यार यह इन इन ठीक कर लूँ मैं कुछ जादा इधर को जा रही है सब चीज़ें और यहाँ पर मैं एक enter भी मारूँगा ताकि चीज़े यार खुबसूरत दिखें क्योंकि यार अगर source code खुबसूरत नहीं दिख रहा है तो मज़ा नहीं आता बिल्कुल भी तो arrow अपके बाद मैंने आप लिखा arrow down और arrow down के बाद अब मैं लिखो रहाँ आप left और उसके बाद यहाँ पर मैं लिखोंगा right तो arrow right होगा तो console पर यहाँ पर लिखाई देगा right ठीक है तो जैसे ही मैं अब game को start करूंगा तब होगा क्या कि एक sound मुछे play होती होगी दो input direction भी यहाँ पर देखो मैं change कर रहा हूँ, जो कि पहले 00 हुआ करती थी वो अब यह हो रही है, ठीक है लेकिन इस input direction को अभी मैं use नहीं कर रहा हूँ भी कुछ हो नहीं रहा है इस input direction से तो अभी कुछ होगा नहीं, बट अभी यहाँ पर बहुत अच्छा time है यह देखने का कि क्या मेरे events काम कर रहे है क्या अगर यहाँ पर यह चीज तो मैं lock करी रहा हूँ, मेरा game loop तो चली रहा है ज़रा इस console lock को comment out करूँगा कभी भी production code में na console lock मत रखा करो, ठीक है और यहाँ पर देखो console एक दम मेरा खाली है अब यहाँ पर arrow की दबाऊंगा उपस, यहाँ पर मुझे यहाँ click करके दबाना है मुझे इसको गिलाना है मैं यहाँ click करके, screen पर click करके यहाँ आप arrow की दबाऊंगा यह देखो अवास भी आई देखा आवाज आई, arrow right दबाए है मैंने बिल्कुल, arrow left दबाए है आप down दबाऊंगा और बहुत बढ़िया यार यार यह तो चल रहा है, यह तो चल रहा है, must चल रहा है एकदम ठीक है और यहाँ पर आप लोग देखों कि यह बहुत बढ़िया चल रहा है game मैं आपर लिखूंगा कि जो input direction का x है और input direction का y है वो क्या होना चाहिए यह मैं यहाँ पर set करूँगा, ठीक है, तो x और y दोनों में से कोई एक चीज 0 हो सकती है और एक चीज 1 हो सकती है, ठीक है, तो यहाँ पर एक 0 रहेगा, एक 1 रहेगा जब हमारा snake move कर रहा होगा जब हमार snake move कर रहा है, यहाँ वो x की तरफ move कर रहा है, यहाँ वो y की तरफ move कर रहा है ऐसा तो हैनी कि वो diagonally move करेगा, ना ऐसा नहीं होता, snake game में हम सब ने खेला है ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देखो, कि मैंने किया क्या, कि यहाँ पर input direction की x value और y value दोनों change करूँ अच्छा कर मैं arrow अब दबाता हूँ, तो x value क्या होगी, input direction की 0 होगी, क्योंकि यह वो अप की तरफ को move करेगा और हर बार मुझे उसकी जो distance traveled उसमें से एक कम करना पड़ेगा, यहीं कि तभी दो ऊपर गो जाएगा मैंने आप लोगों को बताया था, कि यहाँ से start हो रहा है, मेरा जो origin हो यह है, यह positive x है, यह positive y है नीचे की तरफ तो मुझे इसको उपर धकेलने के लिए इसमें से y घटाना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा इसलिए y की value minus 1 on the similar grounds मैं आपर करूँगा क्या, y की value 1 कर दूँगा या 0 कर दूँगा, arrow down में, और जब मैं right की तरफ बढ़ाना चाहता हूँ, अपने snake को, तब मैं करूँगा क्या, कि x को 1 कर दूँगा, y को 0 कर दूँगा, definitely y तो 0 रहे गई है, जब आप horizontally move कर रहे हो snake को, और जब आप input direction. x करोगे यहाँ पर, यह आप minus 1 करोगे, जब आप left की तरफ move करना चाहते हो, basically यह velocity है, इस variable का एक अच्छा नाम दिया जा सकता था, velocity, तो मैं आपर input direction दे रहा हूँ, इसका नाम क्योंकि जो भी आप input कर रहे हो, जो direction input कर रहे हो, इस case आप से, आप यहाँ पर direction दे रहे हो, बट मैं इसको snake velocity भी बोल सकता हूँ, तो एक snake velocity नाम भी मैं दे सकता था, इस variable को, वो भी शायद justify करता, बट आप लोग समझ गए, यह चीज क्या कर रहे है, मैंने क्यों use करी है, यहाँ पर, आगे बढ़ते हैं यार, और अब क्या होगा, कि input direction की जो value है, वो change तो हो ठीक है, लेकिन हमने snake को भी बनाया, और हमने food को भी बनाया, अब हमें करना क्या है, अब हमें यहाँ पर दूसरा काम करना है, जो कि हमने किया था, updating the snake array, ठीक है, पहला काम करना है basically, दूसरा काम हमने कर दिया, हमें update करना है snake array को और food को, यहाँ पर हमें वो सारा logic लिखना ह अगर खाना खा लिया गया तब क्या करना है अगर कुछ नहीं किया तो snake move तो करता ही रहेगा ना हर बार तो वो चीज भी हमें आपर दिहान में रखनी है ठीक है so यहाँ पर हम लोग करेंगे क्या हम लोग सबसे पहले यह लिखेंगे कि यार अगर अगर यहाँ पर collapse हो जाता है snake तब क्या करना है तो मैं यहाँ पर is collapse या फिर is collide लिख देता हूं अगर collide हो जाता है snake और मैं इसको यहाँ पर argument दूँगा snake है रहे अगर collide हो जाता है तब आप क्या करोगे अगर आप टकरा आ गए तो सबसे पहले तो आप game over sound को play करोगे ठीक है game over sound को play करोगे music sound को बंद करोगे तो यह दो function तो आप लोग करोगी करोगे ठीक है input direction को reset करोगे ठीक है input direction को आप क्या करोगे सेम चीज़ कर दोगे जो initially थी तो जो आपकी input direction थी जिसका नाम मैंने direction रखा हुआ है तो यह मुझे input dir रखनी चाहिए थी मैंने इसका नाम सिर्फ direction है यहाँ पर क्यों रखा input direction मैंने रखनी थी इसको और इसको मैंने 00 देना है ठीक है तो यह 00 जिस तरह यहाँ पर है उसी तरह यहाँ पर मुझे कुछ इस तरह से करना है ठीक है input direction 00 एक alert डाल दूंगा और मैं कहूंगा game over press any key to play again ठीक है तो game over यहाँ पर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि जो snake array है उसको भी reset कर देंगे ठीक है तो snake array में हम सिर्फ यहाँ पर जो initial हमने लिया था एक value यानि कि head की position वो हम रखेंगे ठीक है इतना रखेंगे snake array को और उसके बाद हम क्या करेंगे कि जैसे ही alert किसी ने हमें enter मार दिया या फिर किसी जाकि जो बंदा है वो game खेल सके score एक variable बनाऊंगा जिसको मैं 0 करूंगा और यहाँ पर भी बना देता हूँ मैं let's score is equal to 0 और जैसे हम लोग खाते जाएंगे खाना वैसे वैसे score बढ़ता जाएगा ठीक है और score को display भी कराएंगे तो आप लोग बने रहो और मैं आपको बता है नहीं हमने फंक्शन लिगा यह फंक्शन हमको ready रखना है function is collide यह भी हमको ready रखना है और यह snake ARR लेने वाला है इसको मैं SARR कर देता हूँ और इसको SARR करने के बाद मैं अभी के लिए क्या करता हूँ इसको return false कर देता हूँ यानि कि collide नहीं हुआ है बाद में condition डालेंगे देखेंगे collide हुआ तो क्या करना है ठीक है तो यहां पर मैंने collide किया अगर हमारा snake तो उस चीज का logic लिख दिया अब मैं क्या करूंगा अब मैं यह लिखूंगा कि यार अगर खाना खा लिया snake ने तब क्या करना है तब तो फिर हमें वापस से दूसरी जगा पर food रखना and regenerate the food ठीक है तो कब खाएगा हमारा snake खाना जब उसकी मुंडी और food का जो coordinates है मों मिलेंगे यानि कि snake ARR 0 यानि कि जो मुंडी है snake की उसका y बराबर हो जाए food के y के and at the same time snake ARR 0 का जो x है वो बराबर हो जाए food के x के I hope that makes sense और जब हमारा जो food है और हमारे snake का head है उनके x y coordinate match हो जाएंगे इसका मतलब आपने खाना खा लिया है आप करेंगे क्या आप यहाँ पर snake body में एक और मुंडी append करेंगे यानि कि आप लिखेंगे snake body dot unshift snake body dot unshift और अब आपको करना क्या है आप यहाँ पर एक और element जो है वो add कर देंगे snake array में तो मैं इसको snake ARR करूंगा सबसे पहले तो snake array dot unshift क्या करेंगा starting में जो है array के add कर देता element ठीक है तो मैं क्या करूंगा कि यहाँ पर जो मुंडी है उसका एक clone add कर दूंगा आगे की तरफ को यानि कि जिस direction में snake move कर रहा है उसकी तरफ को तो मैं आपर क्या करूंगा जो s होगा x होगा वो होगा snake ARR 0.x और उसी के साथ साथ मैं इसमें add करूंगा input DIR ठीक है इसमें input DIR add करूंगा और input DIR add करने के बाद मैं क्या करूंगा input DIR का in fact x add करूंगा क्योंकि input DIR हमारा कुछ इस तरह से दिखता है जिसमें x और y है ठीक है और same चीज मैं y के लिए भी करूंगा बस वही चीज है x को y से y को x से replace कर दूंगा कुल मिलाकर मैंने क्या किया यह भी बता देता हूं आप लोग को कुल मिलाकर मैंने यह किया है कि जब आपने खाना खाया तो आप उसकी मुंडी के आगे उस direction में जिस direction में वो move कर रहा है उस direction में एक और खाना लगा देंगे इन फाक्ट उसका जो head है वो वहाँ पर आप जाएगा आप उसमें एक और मैं कहूंगा snake body segment लगा देंगे ठीक है जैसे जैसे snake खाता जा रहा है वैसे body segments पढ़ते जा रहे स्नेक के आपने एक और add कर दिया वहाँ पर तो जैसे ही वो खाना खा लेगा तब होगा क्या कि आपको update करना पड़ेगा food की location को तो food के x को मैं क्या करूंगा randomly generate करूंगा 2 से लेके 16 तक के number को तो मैं लिखोंगा 2 plus math.round और यह भी बता हूंगा यह कहां से आ रहा है तो अगर आपको a और b के बीच में random number generate करना है तो आप क्या करों लिखो a plus b minus a multiply by math.round तो मैं आपर लिख लिखोंगा x और x के बाद मैं आपर लिखोंगा मुझे यहां पर करना क्या है कि मुझे यहां पर एक नया food generate करना है तो मुझे क्या करना है नया food generate करना है और वो नया food में कैसे generate करूंगा वो मैं math.random की सायता से करूंगा अब जहां पर भी मैं food generate करने वाला हूं वो होने वाला है एक integer इसलिए मैं यूज करूँगा mat.round को और mat.round के अंदर आएगा मेरा a plus b minus a और यह थोड़ी सी mathematics है आपर और मैं आपको बताऊँगा कि यह क्या mathematics है mat.random जो कि एक random number 0 to 1 के बीच में आपको देती है mat.random x u to random number between 0 to 1 अब क्या होगा कि यह जो भी number generate करेगी मुझे उसको multiply करना है b minus a से और उसमें add कर देना है a और यह generate करेगा a से लेकर b तक एक random number ठीक है तो यह formula होता है random number generate करने का मैं इसकी mathematics से भी नहीं बता रहा हूँ ठीक है मैं यहाँ पर अगर आपको search करना है कि random number between a to b कैसे generate करना है इंटरनेट पर कर सकते हो पर अभी के लिए मैं क्या करूँगा a और b के बीच पर random number generate करूँगा तक start हो रही है मेरी grid लेकिन यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि ना थोड़ा सा lenient रखूँगा game को थोड़ा सा आसा रखूँगा enjoyable रखूँगा और मैं generate करूँगा 2 से लेकर और 16 तक ठीक है मैं 2 से लेकर 16 तक generate करूँगा अपना random number ठीक है एकस पर भी वाई पर थाकि जो खाना रहे वो बीच ओ बीच रहे अब मैंने यहाँ पर collision का देख लिया मैंने उसी के साथ साथ यह देख लिया कि जब खाना खाली आ जाएगा तब क्या करना है अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा move करूँगा Snake को मैं लिखूँगा moving the snake और यहाँ पर क्या करूँगा मैं कि अपनी snake को मुव करूंगा यह नहीं कि उसका जो X और Y है उसको मैं अपडेट करूंगा तो यहाँ पर मैं करूंगा क्या है Snake को मूव करने के लिए आप लोग देखो मैं इंटरनेट पर सर्च करता हूँ Snake Game और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ Snake Game तो अगर मुझे किसी Snake को Move करना है मुझे कोई Appropriate सा Image मिल जाया इस जोब तो मुझे आ पर यह Image मिल गया आप जैसे देख सकते हो अब अगर मुझे snake को move करना है तो मैं कैसे move करूँगा आप लोग देखो मैं snake को move करने के लिए क्या करूँगा कि हर एक जो मेरा यापर segment है मैं इस square कोई जो छोटे-छोटे squares आपको दिख रहे हैं इनको एक segment बोल रहा हूँ ये सारे के सारे segments क्या हैं ये सारे के सारे segment snake की body के parts है ठीक है आपको अगर snake को move करना है तो आप करें क्या कि हर segment को उसके आगे वाले segment पर रख दे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर आपका जो ये वाला part है जो आपका ये वाला part है वो आजाएगा अब इसकी जगा आपका जो यह वाला part है यह आजाएगा इसकी जगा और उसी के साहसा जैसे से आप खिसकाते जाएंगे इन सारे के सारे snake के parts को आपका head कहाँ पर जाएगा आपका head की final bar ही आएगी और आपका head आजाएगा एक कदम आगे किस दिशा में जिस दिशा में वो चल रहा है ठीक है तो इस चीज़ को mathematically या फर मैं कहूंगा programmatically कैसे लिखना है देखो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग पूरे snake की body पर iterate करेंगे मैं एक यहाँ पर for loop लगा लेता हूं सबसे पहले और मैं यहाँ पर कोशिश करूँगा कि programming के शायता से आप लोग को यह चीज़ समझाओ मैं आपर लिखोंगा let i is equal to और मैं एक ultra for loop को मतलब क्या है मैं आपर लिखोंगा snake array dot length minus 2 और minus 2 मैंने यहाँ पर क्यों लिखा snake array dot length minus 1 होता है हमारा last element लेकिन मैं यहाँ पर जाओंगा minus 2 पर यानि कि मैं बात कर रहा हूँ second last element की मैं इस वाले element की बात कर रहा हूँ इस array में यह array का 0th element है यह first second third और यह second last तो मैं i को यहाँ से start कर रहा हूँ ठीक है आप लोग इस चीज़ को दिहान में रखो मैं i को यहाँ से start कर रहा हूँ ठीक है अब मैं आपर क्या कर रहा हूँ I को क्योंकि मैं यहां से start कर रहा हूँ मैं यहां पर I को क्या करूँगा मैं कहां तक चलाउंगा मैं काओंगा जब तक I greater than equal to 0 यानि की all the way to 0 मैं यहां से start करूँगा हाई को और इन सारे के सारे elements के लिए चला हूँगा आप इसको एक array के तोर पर resume करो यह 0 यह 1 यह 2 यह 3 यह 4 और यह पूरा array हमारा चल रहा है snake array की बात मैं कर रहा हूँ यह snake array का 0 तो element है और यह snake array का last element है और यह snake array का snake array dot length minus 2 तो element है अगर मैं 0 से start करूँ इंडेक्स को तो अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर उल्टा for loop चला रहा हूँ मैं i minus minus और i greater than equal to 0 लिखूँगा यह हमें मालूम है हमने पढ़ रखे है decrementing for loops const element is equal to array i अब मैं करूँगा क्या मैं यहाँ पर लिखूँगा snake array i plus 1 यानि कि जो हमारा snake array i plus 1 कौन सा है starting में यह last वाल element होगा क्योंकि यह है मेरा second last element मैं यहाँ से start करा है अपना i तो i plus 1 यह होगा मैं इसको बराबर कर दूँगा इसके ठीक है मैं कुछ इस तरह से लिख दूँगा और मैं इसको बराबर कर दूँगा snake array i के ठीक है और यहाँ पर अगर आपने इसको ऐसे किया है तो होगा क्या कि आपका यह जो snake है expect आप लोग करेंगे कि move करेंगा बट actual move नहीं करेंगा बट अभी के लिए assume करते हैं कि move करेंगा ठीक है snake array i plus one is equal to snake array आपने कर दिया ठीक है आपने इसको कहीं डालना पड़ेगा तो मैं आपको यहाँ पर बताता हूं कि इसको कहां डालना पड़ेगा लेकिन उससे भी पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस तरह से आप नहीं कर सकते आपको destructuring लगा कर एक नए object के बराबर करना होगा Snake ARR I plus 1 को तो आप यापर triple dot Snake ARR I plus 1 कर देंगे ये एक altogether नया object है जिसके अंदर सिर्फ Snake ARR I है ठीक है I hope आप समझ गए इस चीज़ को देखो यार क्या है कि आपको करना क्या है अगर आप लिखोगे कुछ इस तरह से Snake ARR I plus 1 is equal to this तो क्या होगा कि जो Snake ARR I plus 1 है वो point करेगा उस object के जिस पर Snake ARR I है और जैसे इसे आप करते रहोगे आपके सारी element एक ही object पर point करने लग जाएंगे तो referencing को ठीक करते हुए बिना referencing problem के साथ अपने Snake ARR I plus 1 को update करने के लिए हम लोग ऐसा कर रहे है बिसिकली मैंने Snake ARR I plus 1 को Snake ARR I के बराबर किया इसे साथ कुछ भी नहीं किया है बस मुझे यहाँ पर कुछ इस तरह से करना पड़ता है अगर मुझे एक नया object यहाँ पर create करना है मैं reference problem नहीं रखना चाहता मैं यहाँ पर एक नया object के बराबर इसको करना चाहता हूँ तो मैं ऐसे करूँगा ठीक है और इसके बाद हमारा बहुत ही simple Snake ARR 0 का जो X है उसको हमें add कर देना है क्या कर देना है उसमें add हमें input dir.x ठीक है and same goes for y same goes for y same चीज हमें y के साथ कर देना है ठीक है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैंने इसने किया रर 0.x में जोड़ दिया input dir.x और इसमें जोड़ दिया y let's see if it works in action और ये भी देखते हैं कि यार कहीं कोई error तो नहीं आ रहा है क्योंकि यार इस पॉइंट पर error की chances है ठीक है तो यहाँ पर error मेरा नहीं आना चाहिए कोई arrow अप लिख कर आ रहा है बट ये continuously move नहीं कर रहा है नहीं कर रहा है बट काफी slow move कर रहा है देख रहो आप लोग देख रहो यह देख रहो और यहाँ पर जैसे ही मैंने खाया वैसे ही कुछ गड़बड होई मैं देखता हूँ कि क्या code में गड़बड चल रही है मैं देखता हूँ यहाँ पर तो मैंने basically क्या किया snake ARR I plus one को इसके बराबर कर दिया फिर finally मैंने क्या किया कि इसका जो पहला वाला element था उसको कुछ ऐसे कर दिया जब मैं food खा ले रहा हूँ तब मैं क्या कर रहा हूँ एक नया food बना दे रहा हूँ और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से कर रहा हूँ ठीक है तो यहाँ पर बस मैं यह देखना चाहता हूँ कोई error तो नहीं आया है जब मैं यह सारी चीज़ कर रहा हूँ और हाँ error आया है array is not defined एक error आया है const element is able to array आया है तो मुझे array नहीं करना है snake error आय करना है तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा मुझे यह चाहिए भी नहीं ठीक है मैं element use भी नहीं कर रहा हूँ अब मैं देखता हूँ कि यह चल रहा है कि नहीं चल रहा है देखो मेरा snake बहुत slowly move कर रहा है और इसका reason यह है कि मैंने जो है इसके fps बढ़ा ही नहीं अभी तक और यह देखो बढ़ा हो गया वाव यार हमने काफी हद तक मना लिया game जो snake का head है वो मेरा by the way आपको बता दूँ red color का है और यह देखो यह चल रहा है यार वाव वाव दिस वर्क्स तो एक काम करता हूँ मैं आपर अपने fps बढ़ा लेता हूँ speed को थोड़ा बढ़ा लेता हूँ मुझे adjust करना पड़ेगा थोड़ा बहुत मैं पांच करके देखता हूँ speed को और मैं देखता हूँ कि क्या मुझे desired speed मिल रही है थोड़ी और speed को बढ़ा ही जा सकता है इक चीज मैं आपर देखी कि जब मैं food खा रहा हूँ न तो वो music नहीं बज़रा है food खाने वाला वो मुझे चाहिए music यहाँ पर और उस music का नाम क्या है music का नाम है food sound उस food sound को मुझे बजाना है जब मैं खा रहा हूँ food तो जैसे ही मैं food खाऊंगा मैं food sound.play करना चाहूँगा और food sound.play करने के बाद मैं क्या करूँगा वापस से आऊँगा गेम में और food खाना शुरू करूँगा वाव दाट साउंद वेरी सेटिस्फाइन एदा लग रहा है मैं सचे मैं खा रहा हूँ एपल यार snake game का जो सबसे important part था वो बन चुका है आपर ठीक है आप लोग को बता दूँ बाद में थोड़ी खुबसूरती बढ़ा हूँ इस game की बड़ मैं आप लोग को बता दू कि बहुत important part बन चुका है snake game का वाव amazing यार amazing करनी है ठीक है तो मैं भी इसको बंद करूँगा वरना यह जावास्क्रिप्ट रन होते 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 हैं करते ही मेरे browser को मैं अभी यहां पर करूँगा क्या कि यह logic लिखने की कोशिश करूँगा मैं यह जो is collide function है मैं इसको complete करूँगा कि यार snake जो है वो अपने आपके अंदर घुझ जाए ठीक है तो अपने आपके अंदर घुझ जाए पहले मैं लिखता हूँ if you bump into yourself ठीक है क्या होगा फॉर लगाऊंगा यहापर let i is equal to 0 0 से start नहीं करूँगा क्योंकि 0 तो 0 के बराबर ही है मैं 1 से start करूँगा और आपको बताता हूँ क्यों मैंने ऐसा किया ठीक है snake era.length और उसी के साथ साथ index plus plus ठीक है मैं आपने condition डालूँगा आप लोग देखना मैं आपने लिखूँगा if जो हमारा snake का head है वो अगर बराबर हो जाता है किसी भी element के x और y के यानि कि जो head है वो किसी भी पीछे वाले snake की किसी भी segment में घुश जाता है तो वो एक collision बाना जाएगा तो मैं आपर कैसे लिखूँगा इस चीज को मैं लिखूँगा if मैं आपर इसको snake लिख देता हूँ snake मैं आपर लिखता हूँ if snake.x ठीक है जो snake का sorry snake index.x snake यार i कर देते हैं इसको यार index क्यों लिखा है इतना बड़ा लगता है ना मुझे index i लिख देता हूँ भाई हम i वाले हैं हम c language वाले हैं हमने c language पड़ी थी नहीं भी पड़ी थी i use कर सकते हूँ कोई ऐसी बात नहीं है ठीक है मैं आपर क्या लिखाँगा return true इसको complete करूँगा मैं भी complete नहीं किया है मैंने तो snake i.x triple equal to triple equal to snake zero dot x ठीक है अब यहाँ पर आपके head को snake की body के अंदर टकराने के लिए x और y दोनों coordinate बराबर होने चाहिए तब यह आप कहेंगे कि जो head है वो body के किसी segment से टकरा गया अब मैं क्या करूंगा कि मैं कहूंगा एक तो x coordinate बराबर हो उसी के साथ-साथ इनके y coordinate भी बराबर हो क्या बराबर हो इनके y coordinate भी बराबर हो तब हाँ तब बहुत बड़ी हाब बात है ठीक है अगर y koordinator बराबर है आप जो है कोलाइड कर चुके है इस बात की पूरी पुष्टी हो चुकी है अब यहाँ पर मैं y करूँगा और यहाँ पर देखो x और y दोनों koordinator मैंने match कर लिए और मैं return कर रहा हूं true ठीक है उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा मैं यहाँ पर एक conditional लगौँगा मैं कम गत दिवार में गुझ गये mayरी grid जो है वो कहां से कहां तक है 0 से 18 तक है तो जो ideally snake का head है वो जो जेरो से लेकर कहा तक जा सकता है 18 तक जा सकता है तो मैं यह चीज लिख दूँगा मैं कहूँगा कि अगर snake 0.x is greater than or equal to 18 ठीक है या फिर या तो आपका x coordinate निकल जाए बाहर ठीक है grade गे या y coordinate निकल जाए बाहर grade गे या फिर सबसे पहले मैं x coordinate का लिख देता हूँ यहाँ पर जो snake 0.x यहाँ पर जो snake 0.x है वो less than equal to 0 अगर 0 से या निकी इस direction में बाहर निकलेगा या इस direction में बाहर निकलेगा अगर आपको यह दिखा हूँ मैं ज़रा इसको game को वापस से चला लेता हूँ इन फैक्ट में क्या करूँगा प्रेम कथा लिखूँगा यहाँ पर आ जाएगा प्रेम कथा क्यों नहीं आ रहा है यार प्रेम कथा के नाम से ही तो डाला था कमाल है यार या गया snake पर नहीं गेमिंग कथा था sorry यार गेमिंग कथा था प्रेम कथा चल रहा है मिरे दिमाग पर, पता नहीं क्या हो गया है, अब यहां पर देखो, index.js यहां पर लिगा है मैंने, snake 0.x is greater than equal to 18, या फिर, snake 0.x less than equal to यह, और यही चीज हम लोग add करेंगे y के लिए, ठीक है, y भी मेरा नहीं होना चाहिए बड़ा, तो देखो, x और y द तब आपको collision मिलना चाहिए, वरना अगर आप निगल जाते हो, इस for loop से, by the way, गड़बड़ पैने कर दिये, यह for loop यहां तक बंद होगा, ठीक है, तो basically for loop के अंदर मैं सिर्फ इतना check करूँगा, कि भाई, उसका head जो है, वो पीछे के segment जे टकरादा है, या ने टकरादा है ठीक है, तो यहाँ पर जो है, collision हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या कोई error आ रहा है, क्या कोई error आ रहा है यहाँ यहाँ पर- in the line what is यहां पर मैंने लिखाए कि snake i.x सगर snake 0.x के बराबर हो जाता है और उसी के साथ साथ snake i.y. snake 0.y के बराबर हो जाती है तब return करो true वरना snake 0.x अगर greater than equal to 18 है या फिर less than equal to 0 है या इसका जो y है वो greater than equal to 18 है या y less than equal to 18 है sorry less than equal to 0 है तो क्या करना है तब आपके लिए होगा लेकिन क्या हो रहा है ठीक है अभी सही हो गया ठीक है अभी सही हो गया अब मैं game start कर सकता हूँ मैं खेल के देखता हूँ गया तो मैंने खा लिया अभी मैंने दिवार में टक्रा के देखता हूँ अब मैं अपने आपके अंदर गुश गया तब भी जो है यहाँ पर गेम ओवर हो गया ठीक है तो kind of हमारा snake game बन चुका है काफी हद तक कहूंगा बन चुका है बट अभी भी काफी चीज़े बाकी है तो मैं इसको जरा सा style सही से करूँगा उसी के साथ साथ मैं आपर एक score एड़ करूँगा चुकि मैं यहाँ पर display करा हूँगा आप high score भी एड़ कर सकते हो local storage में save करा सकत हो जो भी maximum score तब तक कर रहा और जो भी इंसान तोड़ेगा उस score को एक particular computer में वो display हो जाएगा ठीक है तो high score आप लोग यहाँ पर display करा सकते हो मैं नहीं करा रहा हूँ ठीक है आप करा लेना चाहो तो ठीक है मैं आपर करूँगा क्या इसमें एक border डालूँगा ठीक है और मैं 0.25 vmin डालूँगा border और vmin काफी काम करता है मेरे लिए 0.25 vmin का border ठीक है white color का border डालूँगा और border radius जो है 12 pixel मैं दे देता हूँ ठीक है और अगर मुझे लगेगा थोड़ी कम जादा देनी है तो मैं वह भी क अच्छा नहीं लगा तो देख लेंगा या चेंज दर लेंगा और क्या है ठीक है यापर मैंने यह linear gradient दिया है उसी के साथ-साथ में same border दूँगा ठीक है white color का और 0.25 vmin में आपर कर दूँगा ठीक है और food में अगर मैं black border दूँँ ऐसे तो अलग सा दिखेगा क्योंकि वह food है वो थोड़ा सा different दिखना चाहिए और border radius थोड़ी सी कम रखूँगा और अगर लगेगा मुझे कम यह जादा है तो मैं उसको जो है देख लूँगा ठीक है अब मैं आपर इसको सेव करूँगा और देखूँगा कैसा लगना में रसनेक और एक चीज एक चीज यहां पर ना पर आपका X0 से कम हो यह आपका Y0 से कम हो और तो आप यहां पर देखते है पर लगे और अब देखते है इसको are the मैं दिवार में घुशूँगा और आप लोगों से तक ही बात कर पाऊँ म्यूजिक को थोड़ी दिर के लिए बंद करूँगा ठीक है मैं आपर जब तक अब development कर रहा हूँ मैं ये वाला जो game का music इसको बंद कर दूँगा ठीक है तो मैं आपर जो मेरा music sound है उसको मैं कभी चलाओंगा ही नहीं तो मैंने कही नगई पर जो music है उसको बजाया है कहां बजाया था मैंने music को किसी को याद है कहां बजाया था मैंने music को music sound or play मैंने यहाँ पर play किया है मैं नहीं करूँगा play music sound को play नहीं करूँगा और नहीं करूगा अपले, ठीक है, मैं आपर क्या करूगा, जो head है, उसको भी थोड़ा सा style करूगा, मैं head को style करना भूल गया, मेरे हिसाब से head को भी style करना चाहिए, सबसे पहले मैं इसको एक purple border दूगा, 2 pixel, solid purple, ठीक है, 2 pixel का purple border हो गया, यहांपर, मेरा जो head है उसको, उसी के के लिए red और yellow का दे दूगा linear gradient, बाद में यार मुझे अगर लगा कि यह साही नहीं है, तब मैं इसको change कर दूगा, और एक transform इसमें मैं लगाऊँगा, और वो होगा scale, और मैं इसको थोड़ा सा 2% बढ़ा करना चाहता हूँ, 1.02 का मैंने transform लगा दिया, ठीक है, तो अभी देखते हैं हैंपर कितने changes ऐसमें, और यहाँ पर देख रहे हो, मैंने यहाँ पर border radius नहीं लगाई है, border radius भी लगा सकता हूँ, मैं border radius भी लगा दूँ गया मेरा जो head है मैं head में border radius भी लगा देता हूँ तब क्या होगा कि थोड़ासा मैं थोड़ी सी कम border pixel border radius लगाना चाहता हूँ border लगा दिया border radius लगा दी और ये देखो देख रहे हो हाँ लगा रहा है snake must हमारा एकदम head उसका बड़ा और tail चोटी और लगा रहे है कि हाँ ये snake है देख रहे हैं वाव वाव वेरी satisfying वेरी satisfying और उसका जो head है वो भी पूरा आग की shape में है तो यार मैं तो इस game खेल रहा हूँ मैं तो आप लोग देखो मैं कितना खतरनाक player हूँ कितना खतरनाक snake mania player हूँ मैं क्या है कोई जो challenge कर सकता है मुझे कोई है तो नीचे लिखो comment में करते है battle एक साथ पूरी भर दूँगा जितने square है इसमें सब भर दूँगा इतना तकड़ा खेलूँगा अभी तो टुटोरियल कट आईगा इस तो जब इस तरह की गेमों की बात आती है ना phone phone में कोई आता है इसे candy crush हो गया या फिर आपका ninjump हो गया यूनिकॉर्ण डैश हो गया और भी सब्वे वब्वे वाले गेम जो होते हैं अपने टैमपल रण सब्वे सर्फर सब की हवा करते था हूं मैं उस तरह की गेम जब कहनता हूं तो और यहां पर देख रहे हो आप कहा पर आया फूड भी कहा पर आ गया बिल्कुल उसकी दु कितना मस्त बनाया logic और वैसे मैं कैसा player हूं नीचे comment में बदा हो यार सब लोग कि अब तो आपको पता चली गया है कि मैं कितना खतरनाक snake player हूं नीचे एक comment तो बनता है कि खतरनाक content player हो आप इस तरह से लिख दो नीचे ठीक है तो अब क्या करेंगे okay लिख देंगे लिखेंगे नीचे क्लिक करेंगे और यहां पर score display कराएंगे तो मैंने एक variable बनाया था अगर आप लोग को याद हो score नाम से यह score नाम से जो मैंने variable बनाया इसको मैंने 0 किया था मुझे simply करना किया जब भी मैं खाना खा रहा हूं मुझे इस variable को बढ़ा देना है मुझे इसमें एक add कर देना है ठीक है और music को by default आप लोग open कर ले ना मैं plus equals to one कर देंगे ठीक है यादि कि score में भी हम एक चीज जो है वो add कर देंगे अब यहाँ पर देखो हम लोग क्या करेंगे कि एक यहाँ पर मैं div.score के नाम से यहाँ पर मैं score लगा सकता हूं ठीक है तो ऐसा कर रहे हैं कई तरीक है आप यहाँ पर div.score नाम से आप बना लो या फिर आप क्या करो कि board के अंदर ही डाल दो कहीं ना कहीं position absolute कर गए अभी के लिए मैं क्या करता हूं div.score बनाता हूं और यहाँ पर मैं क्या करूंगा इसकी innerHTML जो है मैं एक काम करता हूं इसको id बना देता हूं id of score ठीक है id is equal to score और यहाँ पर जो हमारा score होगा जो हमा से style करेंगे कि जो इसकी position होगी उसको मैं करने वाला हूं absolute ठीक है position absolute करने वाला हूं position absolute और यहाँ पर हम गया करेंगे अब top से देतेंगे 9 pixels ठीक है top से 9 pixels और right से 200 pixels से try करेंगे और देखेंगे कि अगर सही जगह पर बैढ़ी है तो अची बात है नहीं बैटर तो बैठाएंगे ठीक है font size कर देते हैं थोड़ा सा बड़ा क्योंकि यह font है 39 pixels और उसी के साथ तो इसको हम बाद में adjust कर लेंगे अगर हमको लगा font weight bold भी कर सकते हो क्योंकि score है ठीक है अब मैं क्या करूंगा जो score है उसका innerhtml set करूंगा कहां पर set करूंगा जब मैं यहां पर snake को खा रहा हूं ठीक है तो यहीं पर मैं जहां पर मैंने score को बढ़ाया है वहीं पर मैं score को नहीं आपर नहीं बढ़ाया है मैंने score को score plus equals to one मैं आपर लिखूंगा score.innerhtml is equal to score और plus score जो भी आपका score चल रहा है और by default इसके अंदर क्या रहेगा by default इसके अंदर रहेगा score zero ठीक है देखते हैं यह आपर आगे है बिल्कुल सही जगा पर तरा google fonts पर चलते है और google fonts पर चलके कोई अच्छी सी font लेकर आते हैं यह ऐसे मज़ा नहीं आ रहा है बिल्कुल भी मज़ा नहीं आ रहा है यह लगाऊंगा fonts यह वाली font लगाऊंगा अपने इसके लिए score के लिए है और कोई धंकी बॉन डूनता है मिलेगी ज़रूर I think that's fine यही वाली लगा लेते हैं अभी के लिए यह चलेगा तो मैं import करना चाहता हूं इस font को और use भी करना चाहता हूं तो यहां पर import कर लेते हैं ठीक है font import कर ली और यही CSS को use करने की ठीक है तो यहां पर font family मैंने set कर दी है और यह देखो और वा यार क्या बता हूं यार अब तो मैं मतलब पता नहीं कुछ कर भी पाऊंगा की नहीं कर पाऊंगा क्योंकि यार मैं मुझे लगता है इसी हो खेल कर रहा है आप यह यहां यह इसी मत पता रह्यां क है और प्रीक कीषा है ऐसी हो कि मैं मजस अब इसको छी लगरा है हाँ आप सही लग रहा है यह ठीक है यह आप चाहो तो डार्क कर लेना ठीक है आप चाहो तो डार्क कर लेना और यह देखो बिल्कुल बिल्कुल सही लग रहा है अभी ठीक है चाहो तो इसका जो बॉर्टर कलर है वो ब्लाक कर सकते हो हेड का ठीक है यहाँ काम करता हो मैं डा अर आसा पसंद करते हो। आछिया का सपीड ठीए, ठीक है। और यार एक चीज और हम बताना चाहूँ सो कई तभी को आपको उस बताद मुझ। आपको बता दूवां यारभर आप शुंदा के इका अन्यक्ण बढ़ा सकते हो ठीक है like है। प्रेशर सिचुएशन में खेलना पसंद है अदे आर मैंने कलती से डाउन की जगा उपर दवा दिया कोई बात नहीं और ना मैं और बढ़ाऊंगा और फिर खेल के दिखाता हूं आप लोको मैं उननिस करके देखता हूं मुझे पता है समलेगा भी नहीं उननिस पे बट स्टिल मजे के लिए मैं चैलेंज नहीं कर रहा हूंगा अरे बापरे ओ ओ ओ ओ ओ अरे भाई मैं इतना तकड़ा प्लेयर हुई तो मुझे भी नहीं बता मुझे तुझे है अगर ओलम्पिक से भाई स्नेक्स का तो मैं चाल लो इसमें ठीक है तो इतना कडर माखेल रहा हूं अरे मैं तो परशानी हूं आगया अरे बहुत तेज हो रहा है यार ये बहुत तेज हो रहा है आपनी बेजती निकराना चाहता ओनलाइन मैं इस गेम को यहीं कटर हूंगा मैं बेजती निकराना चाहता दिवार में ठुक कर यार मैं तो बड़ा कटरना हूं तो बड़ा हैवी ड्राइवर हूं यार ओ बेटे मौच करते हैं तो औरे यार लग गई दिवार बेढ़ी गए लेकिन उसके बाब वुद्ध भी बहुत हैवी ड्राइवर हो इस गेम का ठीक है तो मजा आया आया होप और स्कोर बढ़ रहा था कि नी बढ़ रहा था कि किसी नोटिस किया है और हम तो गेम में इतना मस्त हो गए हमने ओ स्कोर ही नी बढ़ रहा है वाह कीओ नहीं हे बढ़ रहा है स्कोर इसको बढ़ बढ़ रहा हुआ है हम इतना लेन हुआ कि score इढ़ रहा है तो जरु देखते हैं कि यार क्या नाटक हो रहा है मैं जब guar less equal to one कर रहा हूँ कर क्यों कि मैं score को sport box चेंज औरूँँग जब भी किसी id को डालते हो div के अंदर तो क्या होता है कि उस id नाम का variable आपको मिल जाता है javascript में लेकिन अभी हमने क्या किया कि score मा हम से एक variable ही बना लिया तो दिक्कत आ गई है यहाँ पर हम score को ही यहाँ पर लिख रहे है score.in or html तो वो चीज काम नहीं कर रहे है तो यह confused हो जा रहा है score यह जो number आपने यहाँ डिफाइन किया है वाला score यहाँ फिर आपके html वाला score तो यहाँ पर दिक्कत आ रही है style में भी जारा जहाँ पर score था स्कूर बॉक्स करना पड़ेगा और higher up चलना चीज है अब तो चलना चीज है ओके लेट्स सी ओ येस इट वर्कस गेम खेलने में भाछत मजा आरा है आप लोग भी एडिक्ट होने वाले है इस गेम के और यह जो है दूसरा blue whale का game बनने वाला है, इतना edit game बनने वाला है मुला करो हूँ, ऐसा कुछ नहीं है बहुत ही simple सा game है, लेकिन मज़ा हैगा खेल के, खिला के, ठीक है, इसको host करो अपने दोस्तों खिलाओ और high score की functionality add करो, मैं बताता हूँ 0, कि high score अभी का 0 है ठीक है, अब मैं करूँगा क्या कि मैं अपने local storage में जाओंगा जब यहाँ पर मैं अपना ये चीज़ कर रहा हूँ ता मैं local storage में जाओंगा मैं कहूँगा कि यार let high score is equal to local storage dot get item और मैं आपर लिखूँगा high score ठीक है, क्या है high score ये चीज़ मैं आपर देखूँगा और मैं आपर लिखूँगा get item high score अब क्या होगा कि अगर ये नहीं है अगर ये मौजूद नहीं है मेरी local storage में high score तब क्या होगा इसका मतलब कि इसका मतलब यही हुआ कि यापर high score नहीं है ठीक है तो ये null जो है वो मुझे return करेगा अगर जो if मैं आपर लिखूँगा high score is equal to null अगर high score null है यानि कि high score है ही नहीं तब आप क्या करें high score को zero set कर दें तो आप क्या करोगे local storage dot set item करके high score को zero set कर दोगे ठीक है local storage dot get item control c dus copy और get की जगा set करना है आपको local storage में set कर दो high score को क्या set करोगे high score को zero set करोगे ठीक है तो आप यहाँ पर इसको कुछ इस तरह से zero set कर जाकते हो लेकिन यहाँ पर होता क्या है कि अगर आप इसको यहाँ पर इस तरह से zero set करोगे तो आप नहीं कर सकते आपको यहाँ पर इसको as a string ही set करना पड़ेगा तो आप क्या करो यूज करो json.stringify और hscore ठीक है यह highscore बनाता हूँ और यह जो मैंने यह आपर लिखा हूँ है इसको highscore string बनाता हूँ ठीक है highscore is equal to local storage dot getItem highscore ओके so एक काम करते हैं कि एक highscore नाम का variable बनाते है highscore well लिख देता हूँ ठीक है इसको highscore well तो यहाँ पर highscore equals to null तो मैं क्या कर लिखूँगा highscore well equals to zero और मैं आपर highscore की जगा पर यह set कर दूँगा लेकिन अगर यह null नहीं है तब इसका मतलब क्या हुआ अगर यह null नहीं है इसका मतलब local storage में जो है वो highscore है और highscore की value क्या होगी मैं क्या करूँगा जो highscore की value होगी उसको मैं set कर दूँगा कहा पर अपने highscore की जगा तो मैं आपर लिखूँगा यह जो मेरा highscore box है मैं लिखूँगा highscore box dot inner html is equal to अभी यहाँ पर क्या था high score 0 था मैं आपर आप कर दूँगा high score कुछ इस तरह से और यहाँ पर मुझे double quotes use करने पड़ेंगे मैं लिखूंगा high score और 0 की जगा high score value ठीक है यह करने की ज़रूरत नहीं है आप लोग गेम आपका वैसे भी चलेगा अगर आपको high score चाहिए लेकिन तब आप लोग को यहाँ पर देखो high score value is not defined लिखकर आ रहा है मैंने कुछ ना कुछ गरबड़ करी है तो high score value जो है वो यहाँ पर अगर मेरा high score null है तब तो यहाँ पर मैंने इसको zero किया है अगर null नहीं है तब मुझे लाना पड़ेगा get item करके ठीक है तो मुझे यहाँ पर high score जो है high score value high score जो कि string में लेकर आया हूँ जो कि string में local storage से लेकर आया हूँ वो यहाँ पर मेरी आ जाएगी ठीक है तो अभी देखता हूँ यहाँ पर बिल्कुल भी error नहीं आना चाहिए high score zero है लेकिन जैसे ही high score जो है बड़ा हो जाता है अगर score से तो जो मेरा high score है ठीक है मैं आप यहाँ पर एक चीज़ और करूँगा high score की जो value है high score dot value high score val is equal to high score की जो value है उसको बराबर कर दो json.parse और मैं यहाँ पर लिखूँगा local storage dot get item high score ठीक है तो मैं यहाँ पर high score लिख दूँगा समझे आप लोग मैंने क्या किया I hope मैंने confused नहीं किया इस चीज़ को एक बर और मैं समझाऊँगा but let me make it work first एक बर बस यह काम कर जाए ठीक है तो यहाँ पर विल्कुल भी दिक्कत नहीं आनी चीए अभी के लिए ठीक है मैं इसको reload करूँगा और यहाँ पर देखो आप लो अब high score को देखो ठीक है तो high score की value zero है high score की zero value मैंने कर रखी है और अगर और अगर मुझे यहाँ पर चाहिए मेरी high score well यहाँ पर अगर मैं इसको print करने की कोशिश करूँ तो वह zero आ रही है अब क्या होगा कि जैसे ही मेरा score यहाँ पर बढ़ेगा तो मैं क्या करूँगा high score well को check करूँगा कि क्या score बढ़ा हो गया high score well से अब मैं आपर लिखूँगा कि अगर score बढ़ा हो गया if score is greater than high score well अगर आपने तोड़ दिया high score तब क्या होगा तब आपका क्या होगा आपका high score set हो जाएगा आपका नया high score set हो जाएगा तो हम क्या करेंगे कि ratio value को change कर देंगे, जो high score की value है, इसको change कर देंगे, हम लिखेंगे local storage, और हम लिखेंगे local storage.setItem और यहाँ पर, जो आपका score है, वही high score हो जाएगा, local storage.setItem, high score, json.stringify, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, high score well is equal to score हो जाएगा, तो score को update कर देंगे, और set कर देंगे, आपकी local storage में, उसी के साथ साथ हम लोग एक चीज और करेंगे, यह जो innerHTML वाली बात है, वो भी हम लिख देंगे, ठीक है, तो high score की जो innerHTML है, high score box की, वो भी यहाँ पर आजाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर देखो हमने, यह भी add कर देना है, now let's see if this works, तो high score तो update हो, मेरा मैं देखता हूँ क्या दिक्कत है, high score 0 है, और मेरा score जो है, वो definitely बड़ा हुआ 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 हाई score से, let me see की मेरे यहाँ पर local storage में set हुई value की नहीं, वो भी नहीं हुई, तो मेरा score अगर greater than high score value है, तो मेरा high score value है, वो score होना चाहिए, और मेरा high score local storage में, वो set होना चाहिए था, बड़ ऐसा हुआ नहीं, ठीक है, तो मुझे यहाँ पर अब यह debug करना है, यहाँ क्यों नहीं हुआ, यहाँ पर मैंने गलती करी है, मुझे यहाँ पर लिखना चाहिए high score value, चूकि high score value में high score की value को store कर रहा हूँ, तो जैसे ही मैं यह चीज लिखूँगा, तब आप लोग देखो यहाँ पर, मैं जल्दी से reset कर देता हूँ चीजों को अपनी, जल्दी से यहाँ पर मैं जो local storage है, उसको clear कर देता हूँ, और ऐसा करने के लिख आप लोग simply क्या कर सकते हो, यहाँ पर यह चीज यूज कर सकते हो, और आपकी local storage clear हो जाएगी, अभी बढ़ी local storage clear हो चुकी है, मैं अब यह game खेल रहा हूँ बड़े अराम से, देखो मेरा high score 1 है, ठीक है, अब high score 2 हो गया, देखो high score भी update हो रहा है, देखो high score 5 हो गया मेरा score के बरावर, अब देखो high score 7 हो गया, और यह देखो 8 हो गया, अचलो टकरा जाता हो आप लोग भी खेलो दोड़ा, मैं ही खेलूँ क्या, अब मैं reload करूँगा इसको, तो मुझे high score चीए 9, और जब तक मैं, जब तक मैं high score तोड़ ना दूँ, तब तक यहाँ पर, यह show नहीं होना चीए, high score update नहीं होना चीए, आप high score को देखो, मैं game खेल रहा हूँ, मैं गाड़ी drive कर रहा हूँ, ठीक है, आप लोग देखो इदर बर, मैं नहीं देख सकता है score की तरफ अभी, मेरा द्यान बिल्कुल score की तरफ नहीं है, क्योंकि मैं कर रहा हूँ महेना तभी, score को तोड़ने के लिए, ठीक है, और आप मुझे बता हो जल्दी की score change हुआ की नहीं, high score change हुआ है, यहां देखो, 11, 12, 13, and so on, ठीक है, so I hope की clear हैं, यह सब चीज हैं आप लोगों को, अब ज़रा इसको थोड़ा सजा लेते हैं, ठीक है, तो जो मैंने high score box नाम की ID बनाई है, उसको बिल्कुल कुछ उसी तरह का मैं CSS दूँगा, जो की मैंने score box को दी थी, ठीक है, और मैं आपर करूँगा क्या की position absolute दूँगा, top और सब कुछ, top से मैं 19 pixel कर दूँगा, थोड़ा नीचे आ जाता की high score, और यहाँ पर अभी इसको reload करता हूँ, नहीं नहीं थोड़ा और मुझे space देना पड़ेगा, 29 देखता हूँ कैसा रहता है, trial and error अखेल है, ठीक है, trial and error करते है, control R, top से मुझे और नीचे दखेलना पड़ेगा इसको, तो थोड़ा सा जाधा ही धखेल लूँगा यार अभी मैं, 59 मैंने वैसे कुछ जाधा ही धखेल दिया, नहीं यार, कुछ जाधा ही धखेला, बल्लकुल ठीक धखेला मैंने, अगर मैं इसको align करना चाहता हूँ, score के नीचे, तो मैं इसका जो, यहां से यह चीज है, मैं दिखाता हूँ आपको, right है, उसको थोड़ा कम कर सकता हूँ, देखो यहां पर, मैं इसको, कुछ ऐसे कर सकता हूँ, ठीक है, तो मैंने 140 पिक्सल कर दिया, इसके right को, high score box के right को, 140 पिक्सल कर दिया, तो इस तरह से 140 पिक्सल कर आप लोग कर दोगे, तो यहां पर देखो, रिलोड करता हूँ, और यह देखो, अब यार मैं 14 था high score तो नहीं तो बड़ रहा हूँ, मैं क्या करूँगा, local storage.clear रन कर दूँगा, तो एक method भी रन कर सकते हूँ, जो की होता है local storage.clear, और आपकी local storage एक दम clear हो जाएगी, जैसे देखो, 00 हो गई, अदे यार यह तो बड़ा गंदा high score था, 0 to duck पे out हो गया है, हाँ, ठीक है, बस मैं 3 का ही बनाओ का score, और इसके बाद तोड़ूँगा इस high score को, तो 3 का अभी तक का high score था, I just hope कि इसमें कोई bug ना हो, इसलिए मैं बार बार चेक करना हूँ, ठीक है, हाँ, 6 का high score है, अब 6 तक मैं बनाओंगा, अगर यहां पर score अपना, तो यहां पर, अभी तूटे का score तो high score भी update होगा, देख रहो, देख रहो, कुछ जादा ही फुटतीला हो रहा है, वे snake, तू इतनी देश क्यों भाग रहा है, So guys, that was all about the snake game, आप लोगों को I hope पसंद आया, इसमें कई चीज़े और add की जा सकती है, आप इसको और modular बना सकते हो, जैसे कि, जो मैंने जावस्क्रिप्ट यहां पर लिखी हुई है, उसको मैं थोड़ा सा अरेंज करूँगा, मैंने हाला की बहुत सारा यहां पर कॉमेंट्स बेरा डाले हुए है, बट अगैन, मैंने यहां पर क्या किया कि, को अलग कर रखा है, आप लोग इनको इक सेपरेट फाइल्स में, सेपरेट मॉड्यूल्स में भी ढाल सकते हो, बिसिकलिए यह मेरा मतलब है कहने का, और कॉमेंट्स यहां जादा आप लिखो, उतना अच्छा है, मैंने यहां पर जो है, हम भी जौड़ी भी कर सकते हो, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है, उसी के साथ साथ, एक काम जो करना चाहूँगा, मैं आपर, वो यह है कि, यहां पर एक assets folder बनाऊगा, और assets के अंदर डालूँगा, यह सारे के सारे images को, और music को, यहां फिर मैं एक काम और कर सकता हूँ, मैं जब आप लोगों को organization बता रहा हूँ, कि किस तरह सा organize आप लोग कर सकते हो, ठीक है, तो जो music है, वो जाएगा, उपस, यह क्या कर दिया मैंने, music जाएगा हमाले music folder में, ठीक है, और जो image है मुझाएगी, img folder में, और यह resources.txt में मैंने एक link डाला हूँ, आप लोगों के लिए, अब मैं क्या करूँगा, कि जहां-जहा music use हो रहा है, जहां भी music use हो रहा है, तो मैं sound search करूँगा, यह मुझे पता है, मैंने sound के नाम से दिया है, और यहां पर मैं क्या करूँगा, कि multi cursor functionality का use करूँगा, और यहां पर मैं music slash कर दूँगा, उसी के साथ-साथ, जहां-जहां मैंने image use किया है, ठीक है, तो image मैंने कहा-कहा use किया है, मैंने बस bg के वाला image वो use किया हो है, तो मैं dot dot slash img slash bg dot jpg, I hope कि मैंने यह जो प्रोग्राम में ब्रेक नहीं किया, ठीक है, और एक पर और क्या करता है, music को जो है, आप अप अप जो चला लेते music को, उसको हम दोनों जगा चला लेते हैं, तो मुझे दो जगा प्ले करना है, एक तो जब मेरा game over हो जाए, उसके बाद मुझे continue रखना है music को, और एक game को start करते time, just start होता है जैसे game वैसे music को play कर देना है, एक final gameplay में आप आप लोगे लिए रखना चाहता हूँ, मैं start करता हूँ इसको, reload करूँगा, और यहाँ पर देखो, इसको मैं control R कर दूँगा, मैं आप इसको जल्दी से start करूँगा, एक last gameplay आप लोगो दिखाना चाहता हूँ, मैं खेल के भी पारा हूँ यार, तो यहाँ पर जादा मैं score करनी पारा हूँ भी, तो अब आप लोग करो score, मैंने 12 का iScore बना रहा का यह मुझे पता बहुत जादा नहीं है, मैं कभी लंबा चोड़ा iScore बनाऊंगा तो बताऊंगा, और grids मत बढ़ा लेना अपने snake में, इतनी grids के rows और columns के साथ, मेरा iScore तोड़ो, सब लोग तोड़ लेंगे अराम से, अगर नहीं तोड़ पारे हो तो problem है, मैं तो यह कहे रहा हूँ क्योंकि इतना easy है, iScore बारा बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, तो I hope कि game पसंद आया, आप लोग को सारा source code मल जाएगा, और अगर इसी तरह के cool, मैं इसको बंद करता हूँ, अगर आप लोग को projects और देखने हैं, तो मेरी यह playlist है, projects using HTML, CSS in JavaScript, जरूर चेक आउट करें, मैंने आपर एक clock बना कर दिखा यह, moving Lamborghini, फिर एक और game हमने बनाया हुआ है, action game बनाया हुआ है, responsive log template है, cheat sheet template है, तो कभी भी आप लोग को web development के projects की कमी महसूस होती है, तो आप इस playlist में आ जाओ, एक ऐसा stop बनाने वाला हुँ, इसको web development projects का की, बहुत सारे projects होगे, इसमें धमा किता, I hope की यह video आप लोगों को पसंद आया, कुछ भी improvements है, अगर आप लोगों के लिए Snake game के लिए, तो मुझे जरूर बताएं comment में, हो सकता है कि हम इसका part 2 बनाकर, अगर मुझे लगे कि वह improvements बहुत अच्छे है, part 2 बनाकर, मैं जरूर डालूँगा, बट यहाँ पर मैंने यहाँ पर करी दिया यह सारा काम्यार, almost सब कुछ दन है, कोई ऐसी बात नहीं है, मैंने यहाँ पर local storage में, high score को भी store करना सिगा दिया आपको, मैं सोच आथा पहले नहीं करूँ ऐसा, but comments आते फिर बार-बार की कैसे करें, code please paste कर दो, चलो मैंने at the end बता दिया, यह वीडियो बहुत ही systematic बना है, बहुत ही अच्छा आया है, क्योंकि जो important part था यार, वो हमने starting में cover किया, और उसके बाद end में हमने, थोड़ा था mislaneous part cover किया, high score को store करना, यह चीज़ skip भी की जा सकती है, high score जरूर ही नहीं है, कि आपको लगाना ही लगाना है अपने game में, ऐसा नहीं है कि बिना high score के आपका game नहीं चलेगा, लेकिन high score से ही होता ही कि आप challenge कर सकते हो, मज़ा आता है खेलने में, ठीक है, I hope this project was useful, आप इस playlist को इस video के बाद जरूर access करें, अभी के लिए इस video में इतना है guys, thank you so much guys for watching this video, and I will see you next time. हुआ है